कि अपना सइंटेक विजेन अटु बिंदी चैनल बेहु संजे स्वागत करते हूं अब सभी का दोस्तों मुख सीखरें वर्ड 2016 और आज की इस वीडियो के अंदर हम लुग जानेंगे इंसर्ट टैप से टेक्स्ट ब्लोग के अंदर मौजूद टेक्स्ट बॉक्स के बारे में और ट्विक पार्ट्स ऑफशन के बारे में यह दोनों ही बहुत ही कमाल के ऑफशन हैं बहुत ही जादे यूज होता है जब भी हम कोई भी मैगजिन या फिर बुक्स बगएरा बनाते हैं तो हाँ पर इसका बहुत ही जादे यूज होता है तो इससे प्रापर समझने के लिए आप इस वीडियो को लाश्टक देखते रहे और अगर आप इस चैनल पर नए है तो प्लिज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकोन पर क्लिक क इसके बारे में तो दोस्तों यह रहा वोल 2016 और यहां पर मैं कुछ टेक्स्ट रख रखा हूं पहले से ही और इसी पर हम लोग समझेंगे कि यह कैसे प्रापर तरीके से काम करेगा तो आप यहां पर देख सकते हैं इंसर्ट टैप के अंदर यहां पर टेक्स्ट ब्लॉक है और इसके अंदर जो सबसे पहला ओप्सन है वो है टेक्स्ट बॉक्स टेक्स्ट बॉक्स एक्चुली हम कभी यूज करते हैं एक्चुली कई बार आप लोगों ने देखा भी होगा मैगजिन्स वगेरे में जो भी टेक्स्ट है उसके बीच में थोड़ा सब कोई भी क्लिप दी जाती है छोटा सा बॉक्स बना करके कोई भी एडवर्टाइजमेंट वगेरा है या फिर छोटा सा कुछ मैसेज वगेरा अगर देना चाहते हैं तो वहाँ पर एक बॉक्स के रूप में वहाँ पर दे दी जाती है तो इस टाइप का अगर आपको कोई बॉक्स देना है अंदर तो आप इसका use कर सकते हैं उसके लिए जो है आप यहाँ पर text box के अंदर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे text box आपको यहाँ पर मिल जाते हैं जो colorful already होते हैं बाकी जो है आप इसको format के माध्यम से अलग भी कर सकते हैं चेंज भी कर सकेंगे तो इनमें से जो भी आपको पसंद आता है वो आप ले सकते हैं तो जैसे मान लीजिए हम ये वाला box अगर ले लेते हैं जैसे जब हम इस पर click करेंगे तो यहाँ पर यह आ जाएगा इसको जो है हम अपने text के अंदर अपने file के अंदर कहीं पर भी लगा सकते हैं इसका size वगर चोटा बड़ा कर सकते हैं और इसके अंदर जो भी matter है आप उसको chance भी कर सकते हैं आप इस पर click करेंगे पूरा का पूरा matter select हो जाएगा और उसके बाद जो है आप यहाँ पर type करके वो matter कोई भी दूसरा लिख सकते हैं और उसको format करना है text को तो आप यहाँ से format कर सकते हैं उसके बाद अगर आपको delete करना है तो आप delete का button प्रेस करेंगे delete हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो है इसमें देख सकते हैं बहुत सारे कमाल के options मिल जाते हैं बहुत सारे आपको इसके अंदर नजर आ जाएंगे जैसे कि अगर आपको देना है जैसे पूरे file के अंदर अगर side में अगर आपको देना है तो आप यहां से देख सकते हैं यह जो है आपके right में आएगा और यह जो है left में आएगा अगर आप इसको click करते हैं तो आपे देख सकते हैं यह बिल्कुल left में आ गया है अगर आप इसको edit भी करना चाहते हैं चोटा करना चाहते हैं कितने का option है इसके अंदर बहुत सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाएंगी बहुत सारे तरह तरह के boxes आपको मिल जाएगा तो यह तो रहा आपका text box हम इसको delete करते हैं और next option को देखते हैं next option के अंदर आपको मिलता है यहां पर यह रहा quick part quick part बहुत ही कमाल का option है जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं first में auto text में actually कोई भी auto text अगर हमको डालना होता है यानि कि कोई भी ऐसा word यह ऐसी line जिनको हमें बार-बार use करना होता है तो उसको हम जो है auto text के अंदर डाल देते हैं जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे है साइट एक विजन है st है जो कि यह already जो है चुकि हमारे computer का नाम यह है तो यह already ले रखा है तो आप इसको change भी कर सकते हैं बदल भी सकते हैं तो जैसे माल लीजिए अभी अगर हम इसको use करके देखते हैं यह है साइट एक विजन साइट एक विजन में क्या होता है कि जैसे कोई भी जो भी यानि कि auto text के अंदर word है उसका थोड़ा भी अगर part आप लिखते हैं तो पूरा का पूरा जो है ओ लाइन दिखती है जैसे कि माल लीजी यहाँ पर अगर हमें Site Tech Vision लिखना हुआ हम इंटर प्रेस करते हैं और यहाँ पर जैसे हम साइट लिखेंगे उसके बाद इस पेस टी लिखेंगे तो यहाँ आप आप देख सकते हैं उपर में आ रहा है Site Tech Vision अगर इंसर्ट करना है तो आप इसको इंटर प्रेस कर देज़िए वो इंसर्ट हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो है इसके अंदर डाल सकते हैं अगर माल लीजिए इसके अलामाइ अगर आपके हिसाब से कुछ चाहिए जैसे माल लीजिए यहां पर है computer hardware and software tutorial videos इसको अगर बार बार अगर आपको कही पर देना है तो आप इसको select करें यानि कि इसको अगर auto text में डालना है तो आप इसको select करें select करने के बाद जो है आप यहां से auto text पर आएं और नीचे आप यह देख सकते हैं save selection to auto text gallery आप इसको save कर सकते हैं save करने के लिए आप इस पर click करें और यहां पर यह option आ जाता है जो कि आप यह देख सकते हैं और name यहां पर अगर आप बदलना चाहते हैं computer hardware चुकि यह starting से लिया हुआ है तो यह already इस पर आ जाएगा यानि कि computer के बाद h जैसे प्रेस करें यानि कुछ ही word आपको लिखना होता है उसके बाद जो है यह total का total दिखा देता है उसके बाद इंटर प्रेस करेंगे आगे का जो है वो अपने आप यह ले लेगा total का total insert हो जाएगा उसके बाद जो है gallery है यहां पर दिखा रहा है auto text gallery के अंदर यह आएगा category general ही है save in यह normal के अंदर save होगा इसको हम ok कर देते हैं सब कुछ ऐसे ही रखते हुए और उसके बाद जो है माल लीजिए यहां पर नीचे हमें यही line दुबारा से देना है तो यह इसके अंदर save हो चुका है या फिर अगर आप यहां से आना चाहते हैं auto text में देखेंगे तो यह देख सकते हैं यह already यहां पर आ गया है इस पर click करेंगे यह वहां पर आ जाएगा हम control Z करते हैं और type करते हुए अगर हमको लेना है तो जैसे हम लिखेंगे यहां पर computer तो इस तरीके साब देख सकते हैं उपर लिखा हुआ आ रहा है और enter जैसे press करें यहां पर आ जाएगा तो इस तरीके से auto text का use होता है बहुत ही कमाल का option यह होता है और उसके बाद जो है उसके अंदर हम देखते हैं और क्या मिलता है उसके अंदर जो देखने को मिल जाएगा यह है document properties यह बहुत ही कमाल का option होता है actually document related एक property होती है जिसके अंदर बहुत सारी चीजे आती है अगर वो आपने feel करके रखा हुआ है और उन सारी चीजों के अगर हमें बार-बार जरूरत पड़ती रहती है तो हम उनको insult कर लिया करेंगे अपने जरूरत के हिसाब से जैसे अगर हमें इस property को set करना है property के अंदर इसको अगर आपको set करना अपने हिसाब से तो आप इस पर click करेंगे और यह जो है यहां पर मिलेगा आपको advanced property में आने के बाद यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर टाइटल है टाइटल में माल लिजी हम यहां पर यहां यहां पर फाइल का टाइटल दे दे है अधर में माल लिजी हम यहां पर अधर में YouTube लिख देते हैं माल लिजे YouTube के लिए हमने यह फाइल बनाया हुआ है उसके बाद manager में माल लिजी हम अपना नाम लिख देते हैं यह सब कुछ आप अपने हिसाब से सेट कर पाएंगे मैं ऐसे सिर्फ यह के उधारर दे रहा हूँ company में माल लिजी हम scientific vision लिख देते हैं इस तरीके से category में माल लिजी हम general लिख देते हैं keyword में अगमाल लिजी है अगर हम लिखते हैं यहाँ पर computer यहाँ पर लिख देते हैं comments में tutorial इस तरीके से आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं अगर hyperlink भी देना चाहते हैं तो link यहाँ पर दे सकते हैं इस तरीके से complete करने के बाद जो है आप ok कर देंगे तो यह जो है property उसके हिसाब से set हो गई हम वापिस आते हैं तो यहाँ पर माल लीजिए हम कुछ भी type कर रहे हैं और property की कुछ चीज़े हम यहाँ पर ले करके आना चाहते हैं माल लीजिए हमें नहीं पता है या किसी और की file है वो बिल्कुल set किया हुआ है उसका manager कौन है कैसे कैसी क्या है property उसको अगर हम यहाँ पर देना चाहते हैं तो हम यहाँ पर auto text के अंदर आएंगे और property पर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सारी चीज़े आपको मिल जाएंगे categories वगएरा comments वगएरा companies वगएरा सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगे तो माल लीजिए companies का नाम हमको देना है तो company पर click करेंगे यहाँ पर scientific company name हो गया company addresses वगएरा अगर आपको वहाँ पर देना था तो वह भी दे पाएंगे और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर माल लीजिए अगर हमें other में हमने क्या दिया था या फिर categories में हमने क्या दिया था वो लेना है तो category में general हमने लिया था तो यहाँ पर आ तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पर property की चीजे आप यहाँ पर ला सकते हैं कि उसी परकार से माल लीजिए जो भी हमने उसके अंदर सेप किया हुआ है इसके property के अंदर सेप किया हुआ है अगर हम field में आते हैं तो field के अंदर आने के बाद उसको हम थोड़ा सा variation करके हम अ title case में लिखना है कैसे लिखना है वो जो है आप यहाँ से maintain कर सकते हैं नंग पर रखेंगे तो जैसे वहाँ पर लिखे रहेंगे वैसे ही आएगा तो माल लीजिए upper case पर करके अगर हम okay करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं tutorial उसके अंदर हमने डाला था तो वो upper case में आया हुआ है तो इस तरीके से जो है आप यहां से maintain कर सकते हैं यानि कि यहां पर quick part के अंदर आपको जो है document property के अंदर बिल्कुल exactly वैसे ही आपको मिलेगा जैसा कि आपने property में set किया हुआ है और field के अंदर अगर आप आते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत सारी चीजे मिल सकते हैं यह है building blocks organizer यानि कि अगर आप इस पर click करते हैं तो यहां पर जो भी चीजे जो कि auto text के route में जो भी चीजे इस MS Word में set करेंगे आप वो सारी चीजे यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा तो जो भी चीजे अगर आपको नहीं चाहिए माली जी स्टी सेव है नहीं आप यहां से इसको delete भी कर सकते हैं insert भी कर सकते हैं वो सारी चीजे आपको यहां पर दीखेंगी जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं बहुत सारी चीजे मिल जाएगे आपको जैसे कि ये दख सकते हैं जो कि hidden footer में page numbers वगएरे ये सब जो सारी चीजे आती हैं इस सारी की सारी चीजे यहाँ पर save रहती हैं यही से जो है आपका word उठाता है और उन सारी चीजों को आप यहाँ पर भी बना करके save कर सकते हैं आप अपने हिसाब से उसको save कर सकते हैं जैसे page number देखने सकते हैं आप यह आ रहा है तो इस सारा कुछ जो है इसी के अंदर save रहता है तो यह organizer के अंदर भी आप जो है बना करके save कर सकते हैं जैसे कि आप यह देख पाएंगे तो इस सारी चीज़े यहाँ पर organizer में आकरके save हो जाती है और उसके बाद जो है आप देख सकते हैं इसी के नीचे यह आता है save selection to quick part gallery gallery के अंदर अगर आप कोई चीज़ सेब करना चाहते हैं जो आपको अकसर paste पे ज़रूरी होता है जैसे माल लीचिए यह scientific vision हमारी heading है उसके नीचे जो है इसका content है यानि कि computer hardware and software tutorial videos हम बनाते हैं तो एक अकसर इस type के जितने भी हम file बनाएंगे सभी paste पर इसके हमें जरूरत पड़ेगी तो बार-बार लिखने के जगा हम इसको save कर सकते हैं और save करने के लिए जैसे हम select करेंगे select करने के बाद यहां से save selection to quick part gallery के अंदर हम इस पर click करेंगे तो यहां पर एक box खुल करके आएगा जो वहां पर save करने के लिए दे रहा है तो आप इसका नाम भी change कर सकते हैं gallery भी change कर सकते हैं category भी change कर सकते हैं बट इसके ज़रूत हमें नहीं है हम इसी पर रखते हुए okay करते हैं और माल लीचे कोई भी हम यहां पर new file लेते हैं कि हमने new file लिया यहां पर और यहां पर json insert पर आते हैं और यहां पर quick part में आएंगे तो आपको सबसे उपर ही यह दिख जाएगा आप इस पर click करेंगे तो already यह जो है यहां पर आ जाएगा तो इस तरीके से जो है quick part का हम लोग use करते हैं बहुत ही कमाल का option होता है और जब भी हम कोई भी books बगएरा बनाते हैं magazines बगएरा बनाते हैं तो इसका हम लोग बहुत ही जादे use करते हैं तो दोस्तों मैं इमीद करता हूँ कि text box और जो है quick parts आपको proper समझ में आया होगा अगर फिर भी कोई भी confusion है तो प्लीज कमेंट कीजिए वा उसका जबाब दूँगा और दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा प्रिजा कमेंट में बताएं अगर वीडियो चलें तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ share करें तो दोस्तों इस वीडियो पावी तक इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके अगले भाग में तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye